हेलो बच्चों, तो आज साउंड वेव्स का लेक्चर नंबर फाइव और आज पढ़ने जा रहे हैं doppler effect. अब ये doppler effect क्या है? मान लो अपन रोड पे खड़े हैं, ठीक है ना, ठीक है ना, रोड पे खड़े हैं और एक बढ़िया सुंदर सी गाड़ी उधर से आ रही है, हॉर्न बजाते हुए, पे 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 पे, और बजाते हुए निकल गई, पे। क्या ऐसी आवाज आती है? पे। जरा फील करते हैं इस आवाज को, यहीं से doppler effect समझना है हम लोग को, ध्यान से सुनिएगा। फिर से फिर से फिर से एक बार फिर से फिर से एक बार और देखना, स्टार्टिंग में साउंड ऐसे पे, बाद में गिर रहा है, देखो ध्यान से। ये जो चीज हो रही है इसको बोलेंगे doppler effect. ये हो क्या रहा है आराम से समझते हैं। My name is Alakh Pandey, this is your प्यारा सा चैनल Physicswallah. पेन और कॉपी निकाल दें, चूहे को छोड़ दें। आते हैं टॉपिक पे, डॉपलर्स इफेक्ट। हो क्या रहा है कि कार हमारा यहां पे साउंड का सोर्स है और यहां हम खड़े हैं, हमको बोला ऑब्जर्वर, ठीक है। जब कार हमारी तरफ मूव करती है तब साउंड की श्रिलनेस बढ़ती है। श्रिलनेस को कई लोग पिच बोलते हैं, तो साउंड की पिच बढ़ती है। और अगर इसको फिजिक्स में समझो तो फ्रीक्वेंसी ऑफ sound waves बढ़ती है। अच्छा समझना, यहां से निकलने वाले साउंड की फ्रीक्वेंसी नहीं बदली, इसको सुनाई पड़ने वाले साउंड की फ्रीक्वेंसी बदली। मतलब हम जो फ्रीक्वेंसी सुन रहे हैं वो कुछ डिफरेंट है, जो निकल रही है वो कुछ डिफरेंट है। ये तब होगा when there is motion, when there is motion between source and observer. अच्छा, जब ये कार हमसे दूर जाएगी, जब ये कार हमसे दूर जाएगी तब क्या होगा? साउंड की श्रिलनेस घटेगी, साउंड की पिच घटेगी, और फिजिक्स के टर्म्स में बात करें तो साउंड की फ्रीक्वेंसी घटेगी ना। यहां से जो साउंड निकल रहा है उसकी फ्रीक्वेंसी वही है, हमें सुनाई पड़ रही है कुछ और, मतलब एपरेंट फ्रीक्वेंसी का खेल है। किसका खेल है? एपरेंट फ्रीक्वेंसी, अपीयर होने वाली।
क्या है doppler effect, क्या है doppler effect? कई बार doppler effect की सीधी सीधी डेफिनेशन पूछता है एग्जाम में। क्या है? Whenever whenever there is relative motion, whenever there is relative motion between source and observer, कोई भी चल सकता है, हो सकता है ऑब्जर्वर भागता सोर्स की तरफ, हो सकता हो सोर्स भागे ऑब्जर्वर की तरफ, कुछ भी हो सकता है। हो सकता है ऑब्जर्वर सोर्स से दूर भागे, हो सकता हो सोर्स ऑब्जर्वर से दूर भागे। जब भी क्या हो, relative motion between source and observer, the frequency of sound heard by observer is different from actual frequency of sound source। अब साउंड सोर्स की जो भी फ्रीक्वेंसी हो वो हमें सुनाई नहीं पड़ेगी, हमें कुछ नई फ्रीक्वेंसी सुनाई पड़ेगी, और इस फिनोमिने को हम बोलते हैं doppler effect. क्या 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 क्या? जब भी सोर्स और ऑब्जर्वर के बीच में क्या हो क्या हो क्या हो, रिलेटिव मोशन, या तो सोर्स हमारी तरफ आए, कार जिसमें हॉर्न लगा था टे, या हम सोर्स की तरफ भागना स्टार्ट कर दें, तब सोर्स से जो फ्रीक्वेंसी निकल रही है साउंड वेव्स की वो हमको सुनाई नहीं पड़ती, हमको एक नई फ्रीक्वेंसी सुनाई पड़ती है। और इस फिनोमिने को हम डॉपलर्स इफेक्ट कहते हैं। यानी डॉपलर्स इफेक्ट में सारा खेल दो चीजों का है, एक रिलेटिव मोशन का और दूसरा फ्रीक्वेंसी का। हमें एक्चुअल फ्रीक्वेंसी नहीं सुनाई पड़ती, हमें सुनाई पड़ती है एपरेंट फ्रीक्वेंसी। तो जो लिखना हो लिख लो यहां से बोर्ड पे, बोर्ड पे से, फिर इसको मिटा रहे, एपरेंट फ्रीक्वेंसी नोट कर लिए, नोट कर लिए, इसको मिटा रहा हूं मैं। और फील करते हैं इस बात को कि क्या है फ्रीक्वेंसी सर, कैसे फ्रीक्वेंसी चेंज हो रही है सर, अभी फील करते हैं इसको आराम से। नोट कर लो पहले, छाप लिया, मिटा दें, मिटा दें। पास आया तो फ्रीक्वेंसी बढ़ी, दूर गया तो फ्रीक्वेंसी घटी। अब इस बात को फील करते हैं पूरा अच्छे से, इस बात को फील में लाते हैं कि कैसे पास आने पे फ्रीक्वेंसी बढ़ती है और कैसे दूर जाने पे फ्रीक्वेंसी घटती है। चलो मैं तीन केस लेता हूं। पहला केस जिसमें सोर्स और ऑब्जर्वर रेस्ट पे हैं, ये सोर्स और ये ऑब्जर्वर और दोनों रेस्ट पे हैं।
मान लो यहां से कार ने जो हॉर्न बजा रहा है, कार कार का जो हॉर्न बज रहा है, उसमें से एक सेकंड में मान लो सौ वेव्स निकलती हैं। एक सेकंड में सौ वेव्स, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस सौ। कितनी वेव्स निकल रही? हंड्रेड वेव्स। कितने टाइम में? एक सेकंड में। तो इसको एक सेकंड में कितनी वेव्स मिलेंगी? दोनों रेस्ट पे हैं, बोथ are at rest. तो इसको एक सेकंड में कितनी वेव्स मिलेंगी? यहां से सौ निकली, यहां तक भी कितनी पहुंच जाएंगी? सौ वेव्स। यानी यहां से एक सेकंड में सौ वेव, इसी को तो फ्रीक्वेंसी बोलते हैं ना। फ्रीक्वेंसी क्या होता है? Number of waves produced in one second. तो यहां से जो फ्रीक्वेंसी थी सौ, यहां भी पहुंची सौ, तो कोई चेंज इन फ्रीक्वेंसी नहीं हुआ, क्योंकि अभी कोई रिलेटिव मोशन नहीं, ये भी रेस्ट पे, ये भी रेस्ट पे। अच्छा, मान लो ये कार जो कि सोर्स है, ये ऑब्जर्वर की तरफ भागने लगे और ऑब्जर्वर को रेस्ट पे मान लो, ठीक है, यानी रिलेटिव मोशन स्टार्ट हो गया है। कैसा रिलेटिव मोशन हो रहा है? दोनों एक दूसरे को अप्रोच कर रहे हैं, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं, दोनों एक दूसरे को अप्रोच कर रहे हैं, मोशन है और मोशन कैसा है? दोनों एक दूसरे को अप्रोच कर रहे हैं। अब मान लो एक सेकंड में इसने सौ वेव निकाली, एक सेकंड में इसने सौ वेव निकाली, तो एक्चुअल फ्रीक्वेंसी कितनी है? हंड्रेड। इस तक एक सेकंड में कितनी पहुंचेगी? सौ या सौ से ज्यादा? सोचो सोचो, कार सौ वेव निकाल रही है एक सेकंड में और भाग भी रही है, मतलब इस तक वेव ज्यादा पहुंचने लगेगी। इसको ऐसे भी इमेजिन कर सकते हो कि ये सोर्स की तरफ भाग रहा है, दोनों एक ही चीज है। फॉर्मुलेज में थोड़ी कहानियां समझेंगे, बट अभी दोनों एक ही चीज है। मान लो ऑब्जर्वर इसकी तरफ भागने लगे, वहां से सौ वेव्स निकली, धाड़ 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 इसके चेहरे पे लगती जा रही है, एक सेकंड में सौ निकली और ये खुद भी दौड़ने लगा, धाड़ धाड़ धाड़, तो इसके चेहरे पे एक सेकंड में जो वेव्स लड़ेंगी वो सौ से ज्यादा होंगी, नंबर ऑफ वेव्स। हाँ या ना भाई? वहां से सौ निकल रही है, डर, ये उसको क्रॉस भी करना चाहता है, cut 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 cut. तो यहां पे क्या हुआ, हमने देखा कि अपरेंट फ्रीक्वेंसी इंक्रीज की। तो जब भी सोर्स और ऑब्जर्वर एक दूसरे को अप्रोच करते हैं तो अपरेंट फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, जिसकी वजह से पिच बढ़ती है, जिसकी वजह से श्रिलनेस ऑफ साउंड बढ़ता है। यानी अगर हम भी कार की तरफ दौड़ते तो भी वही फील आता, यही फील आता अगर हम कार की तरफ दौड़ जाते। लास्ट केस लेते हैं, लास्ट केस लेते हैं जिसमें ये कार कार बड़ी होती जा रही है, ये अमीर कार हो गई। तो लास्ट केस लेते हैं जिसमें ये कार हमसे दूर जा रही है, ठीक है, तुसी जा रहे हो, तुसी मत जाओ। मान लो एक सेकंड में ये सौ वेव निकालती है, यानी कितनी फ्रीक्वेंसी है? सौ। इसका जो हॉर्न है एक सेकंड में सौ वेव। अब ये सौ वेव निकालते हुए तो पीछे भाग रही है, क्या इस तक अब सौ वेव्स पहुंचेंगी एक सेकंड में या सौ से कम? सोचो, कार से दूर जा रही है, एक वेव दो वेव पीछे निकाल रही है वेव, अब वो वेव्स भी पीछे होती जा रही हैं तो हम तक पहुंचने में समय ले लेंगी, यानी एक सेकंड में सौ नहीं पहुंचेंगी। अब हम तक सौ से कम, तो फ्रीक्वेंसी सौ से कम, तो हम बोलेंगे कि अपरेंट फ्रीक्वेंसी डिक्रीज कर गई, पिच डिक्रीज कर गई, श्रिलनेस श्रिलनेस डिक्रीज कर गई, यहां सब इंक्रीज। ऐसा कब होगा? जब इनके बीच में सेपरेशन बढ़ रहा हो। अगर अप्रोच कर रहे हैं तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, सेपरेट हो रहे हैं तो फ्रीक्वेंसी घटेगी। इसी फिनोमेना को हम बोलते हैं डॉपलर्स इफेक्ट। कार से, हॉर्न से पां पां निकलने वाली फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं हुई, ये याद रखना। अपरेंट फ्रीक्वेंसी चेंज हुई कब? जब इनके बीच में रिलेटिव मोशन है। हो सकता हो ये सोर्स से दूर भाग रहा होता, डिंग डिंग डिंग, वो सौ वेव छोड़ रहा है, हम नहीं लेंगे एक सेकंड में सौ, दूर भाग रहे हैं, हम पचासी कैच करेंगे, हम भागने लगेंगे, ठीक है ना। रिलेटिव मोशन होना चाहिए। फील आ गया यहां तक, फील आ गया, समझ में आ गया कि जब दोनों पास आएंगे फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, दूर जाएंगे फ्रीक्वेंसी घटेगी। इस फिनोमेना को डॉपलर्स इफेक्ट बोलते हैं, ठीक। तो सबसे पहला केस हम वो लेंगे जिसमें सोर्स रेस्ट पे होगा, ऑब्जर्वर मूव करेगा। दूसरे केस में हम ऑब्जर्वर को रेस्ट पे ले लेंगे, सोर्स को मूव कराएंगे, और तीसरे केस में हम दोनों को मूव कराएंगे। तीनों केस की स्टडी करनी है। मिटा दें इसको। doppler effect कुछ कुछ फील होने लगा। क्या है? Apparent change in frequency, apparent change in frequency, ऐसा लग रहा है कि फ्रीक्वेंसी कुछ और है। ऐसा कब होगा? जब रिलेटिव मोशन हो सोर्स और ऑब्जर्वर के बीच में। क्या एक्चुअल में सोर्स की फ्रीक्वेंसी बदली है? नहीं, सुनाई पड़ रही है। तो पहला केस हम लेते हैं, case one, when source is at rest and observer is in motion. चलिए सबसे पहला केस समझते हैं। तो यहां मान लो कोई साउंड का सोर्स है S, ये मान लो मेरा ऑब्जर्वर है O, source हमारा रेस्ट पे है, ऑब्जर्वर मान लो सोर्स की तरफ भाग रहा है, ऑब्जर्वर मान लो सोर्स की तरफ भाग रहा with speed V O, speed of observer. Source rest पे है, सोर्स से साउंड निकल रहा है और साउंड इधर आ रहा है सोर्स से ऑब्जर्वर की तरफ विथ स्पीड we। Sound की स्पीड हम लगातार v लेंगे, ऑब्जर्वर की वी ओ लेंगे, सोर्स की वी एस अगर हुई तो, अभी तो सोर्स रेस्ट पे।
अच्छा, अब यहां से निकलने वाली वेव्स की फ्रीक्वेंसी क्या होगी? मान लो यहां से जो साउंड वेव्स निकली ट्यू, इसकी वेवलेंथ मान लो लैम्डा है, तो यहां से निकलने वाली वेव्स की फ्रीक्वेंसी क्या होगी? भाई फ्रीक्वेंसी क्या होता है? Speed of wave upon wavelength. ये पढ़ रखा है सबने, v is equals to f lambda पढ़ रखा है। यहां v क्या होता है? Speed of wave, f frequency, lambda wavelength. मान लो लैम्डा वेवलेंथ की वेव निकाली, तो इस वेव की फ्रीक्वेंसी कितनी होगी? V बटे लैम्डा। ये फ्रीक्वेंसी निकल रही है, ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी, इसको हम फ्रीक्वेंसी ऑफ सोर्स भी कह सकते हैं। ठीक है, सोर्स से ही आ रहा है साउंड। ऑब्जर्वर को भी यही फ्रीक्वेंसी सुनाई पड़ेगी या कुछ और, इससे कम या इससे ज्यादा? सोच के आंसर देना। मेरे ख्याल से इससे ज्यादा, क्योंकि ये पास दौड़ रहा है, इसको ज्यादा वेव्स एक सेकंड, ये धा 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 धा, इसको ज्यादा वेव्स मिलेंगी। तो ऐसा क्यों हुआ? ऑब्जर्वर को साउंड we speed से आता हुआ नहीं दिखेगा, वो खुद भी we not से जा रहा है। तो इसके लिए स्पीड ऑफ साउंड बोलो कितनी हो जाएगी? V plus we not की v minus V naught, plus होगा ना, ये भी इधर ये भी इधर, तो इसको साउंड ज्यादा स्पीड में आता हो, ये भी दौड़ रहा है उधर साउंड भी आ रहा है, तो इसके कान में जो साउंड जाएगा उसकी स्पीड ज्यादा हो जाएगी, ये ढक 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 ढक। अच्छा, यानी इसके लिए जो फ्रीक्वेंसी होगी फॉर ऑब्जर्वर, फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला v बटे लैम्डा, इसके लिए स्पीड ऑफ साउंड है v plus V O upon lambda. भैया वेवलेंथ तो चेंज नहीं होगी, वेवलेंथ तब चेंज होती जब सोर्स मोशन करता। याद रखना, क्या वेवलेंथ चेंज हो सकती है? हो सकती है साहब, अगर सोर्स मोशन में आ जाए तो वेवलेंथ चेंज हो जाएगी। अभी अगले केस में देखना है, इस केस में वेवलेंथ चेंज नहीं, एक वेव निकली फिर दो वेव निकली, तीन वेव निकली। फ्रीक्वेंसी क्यों चेंज हुई? क्योंकि ऑब्जर्वर के लिए स्पीड ऑफ साउंड v नहीं है, v plus we not, दौड़ रहा है ना तो उसको ढा ढा ढा, रिलेटिव वेलोसिटी। ठीक है। अच्छा, क्या आप ये एफ ओ निकाल सकते हो? यहां से लैम्डा की वैल्यू बताओ, इसमें पुट करते हैं, आओ लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी v by F S, so v plus V O और लैम्डा की value v by F S. लो फॉर्मूला तैयार हो गया। फ्रीक्वेंसी फॉर ऑब्जर्वर, इसी को आप एपरेंट फ्रीक्वेंसी भी बोल सकते हो, is equals to v plus speed of observer, v is speed of sound. ये याद रखना क्या क्या सिंबल किस किस के यूज कर रहे हैं, speed of sound and V O is speed of observer. इसी में दूसरा केस सोचो कि अगर ऑब्जर्वर इससे दूर भाग रहा होता, अगर ऑब्जर्वर दूर भाग रहा होता, टिंग डिंग डिंग डिंग, तो यहां पे माइनस आ जाता, v minus V O, हाँ या ना?
अभी प्लस लिया है तब माइनस आ जाता। बोलो क्लियर है? एक बार में प्लस माइनस समझाया, समझ में आया? माइनस तब आता जब ये दूर जाता, जब ये दूर जाता, मान लो ये इस तरफ जा रहा है, मान लो बीस मीटर पर सेकंड से, और मान लो साउंड आ रहा है तीन सौ चालीस मीटर पर सेकंड से, तो ये भी भाग रहा है, साउंड इसके पीछे पीछे भाग रहा है, तो इनके बीच की रिलेटिव स्पीड तीन सौ बीस होगी कि नहीं? V minus V O, तब माइनस आ जाएगा। तो प्लस भी हो सकता है और माइनस भी, कैसे डिसाइड करेंगे ये हम आपको बाद में सिखाएंगे। अभी पहले फॉर्मूला इतना पकड़ो, प्लस भी हो सकता है और माइनस भी। प्लस तब हुआ जब उसकी तरफ जा रहा, माइनस तब हुआ जब उससे अवे जा रहा। याद मत करो, हम समझाएंगे पूरा। देखो क्या इस फॉर्मूले से एजम्पशन सारे सही हैं? सोचो, जब पास जाएगा तो v plus V O, तो ओवरऑल एफ ओ देखो एफ एस से बड़ा आएगा कि नहीं, ये टर्म बड़ा हो जाएगा तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, और जब दूर जाएगा तो v minus V O, तो ये टर्म छोटा हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी घटेगी। ठीक है, क्लियर है? वेवलेंथ चेंज नहीं होगी। ठीक है, ऑब्जर्वर की स्पीड कहां आ रही? ऊपर। अब छोड़ दो प्लस माइनस, याद कुछ नहीं करना है, छोड़ दो अभी यहीं पे। आगे बढ़े, मिटा दें। ओके, सेकेंड केस बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है जब observer is at rest and source is in motion. ठीक है, देखना ध्यान से, ये सोर्स है, ये ऑब्जर्वर है, ऑब्जर्वर हमारा रेस्ट पे है और सोर्स इस बार मूव कर रहा है। तो पहले तो स्पीड ऑफ साउंड मान लो v है और सोर्स भी आगे आ रहा है, मान लो वी एस स्पीड से, स्पीड ऑफ सोर्स से। अच्छा, अब यहां पे क्या फ्रीक्वेंसी सुनाई पड़ेगी? पहली बात तो पास आ रहा है तो फ्रीक्वेंसी बढ़नी चाहिए, दूर जा रहा होता तो घट जाती। सोर्स पास आ रहा है तो फ्रीक्वेंसी बढ़नी चाहिए। अब होगा क्या, देखो अब होगा क्या। पहली बात ये, इसको स्पीड ऑफ साउंड क्या सुनाई पड़ेगी? यहां निन्यानवे परसेंट लोग गलत आंसर देंगे। स्पीड ऑफ साउंड क्या सुनाई पड़ेगी बताओ? साउंड we से आ रहा है, सोर्स वी एस से आ रहा है, तो इसके लिए स्पीड ऑफ साउंड, इस तक साउंड किस स्पीड से पहुंचेगा? V plus V S. और यही गलती हो गई आपसे। इसके लिए speed of sound v plus V S नहीं, इसके लिए स्पीड ऑफ साउंड v ही रहेगा। आपको लग रहा है कि सोर्स वी एस से भाग रहा है, साउंड सोर्स से ही निकल रहा है, तो साउंड की effective speed V S plus V, पर ऐसा नहीं, समझो इसको आराम से भैया। साउंड सोर्स के ऊपर बैठ के नहीं आ रहा है, सोर्स से निकल रहा है। साउंड सोर्स के ऊपर बैठ के नहीं चलता हुआ आ रहा है, ऐसा थोड़ी ना कि सोर्स साथ में चलता हुआ साउंड को लेके आ रहा है, चल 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 चल, उसमें से साउंड बाहर निकल जा रहा है और वेव के फॉर्म में आपके पास आ रहा है। बात समझ रहे हो? सोर्स का कोई लेना देना नहीं, सोर्स दौड़ रहा है दौड़ रहा है, उसने साउंड उसमें से छोड़ दिया और उसको कोई वेलोसिटी इंपार्ट नहीं करता। ये वेव है, पार्टिकल नहीं है। पार्टिकल को छोड़ता तो पार्टिकल को भी आगे की तरफ स्पीड मिलती, पर वेव्स को स्पीड नहीं मिलती। पूरी अलग मैकेनिक्स है ये। मैं देखो भाई, v plus V S तब लिखना सही होता अगर साउंड सोर्स के ऊपर बैठ के आ रहा होता, तब तुम बोल सकते थे v plus V S, भाई इसकी स्पीड भी है इसकी स्पीड भी है, दोनों मिल गए हैं। यहां तो सोर्स आया और ऐसे वेव को छोड़ दिया, सोर्स आया ऐसे साउंड को छोड़ दिया, साउंड तो अपना ही मीडियम में ट्रेवल करा ना, साउंड सोर्स के साथ थोड़ी ना आ रहा है, सोर्स साउंड छोड़ता जा रहा है, टिंग डिंग डिंग। सोर्स चाहे यहां से साउंड छोड़े चाहे यहां से छोड़े, साउंड की स्पीड तो v रहेगी। तो इसके लिए speed of sound v plus V S नहीं होगी, बच्चे यही गलती करते हैं, ध्यान देना। इसके लिए स्पीड ऑफ साउंड v होगी। अच्छा सर ठीक है, स्पीड ऑफ साउंड चेंज नहीं हुआ, फ्रीक्वेंसी तो चेंज होगी सर। और फ्रीक्वेंसी के फॉर्मूला क्या है? फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला है v by lambda. यहां v तो चेंज नहीं हुआ, frequency as heard by observer is equals to v, तो v ही रह गया भाई, साउंड की स्पीड v रहेगी, साउंड तो टिंग टिंग छोड़ दिया उसने, अपनी स्पीड से आया, नीचे लैम्डा। अब यार फ्रीक्वेंसी क्या सोर्स से अलग होगी? होनी चाहिए, बढ़नी चाहिए क्योंकि पास आ रहा है। कैसे होगा आप समझो, इस बार वेवलेंथ चेंज होगी, पिछली बार स्पीड चेंज हुई थी तो फ्रीक्वेंसी चेंज हुई थी, इस बार वेवलेंथ चेंज होगी। कैसे, आओ देखते हैं, आओ देखते हैं। इसको मैं लिख दूं speed of sound for observer is also v। अब देखो कैसे बच्चों, मुझे ये बताओ कि वेवलेंथ क्या होता है। ठीक है, बहुत कॉमन चीज पूछ रहे हैं, वेवलेंथ क्या होता है? Wavelength is the distance between two waves. ऐसे बोले तो कोई गलती? Distance between two waves is wavelength, distance between two waves is wavelength, distance between two waves is wavelength. मान लो यहां से एक वेव ये है और एक वेव ये है साउंड की, ठीक है, दो वेव है। इसको मैं दे देता हूं, इस पॉइंट का नाम दे देता हूं डब्ल्यू वन, इस पॉइंट का नाम दे देता हूं डब्ल्यू टू।
अब एक टाइम पीरियड के बाद क्या होगा? देखो वेव की स्पीड है v, sound wave है, इसकी स्पीड v, तो एक टाइम पीरियड के बाद वेव कितना डिस्टेंस चल चुका होगा? स्पीड इनटू टाइम, यानी ये डब्ल्यू वन वाला एक्चुअल में डब्ल्यू टू पहुंच जाएगा। भाई एक टाइम पीरियड में वेवलेंथ कवर होती है। देखो ध्यान से देखना, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज दिखने वाली है। अच्छा, तो एक टाइम पीरियड बाद ये डब्ल्यू वन पहुंच जाएगा यहां पे, यहां कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगा, v into T. भाई स्पीड v है, t time के बाद देखा है, एक वेवलेंथ पूरी कवर करके यहां पहुंच गया एक टाइम पीरियड के बाद। अच्छा, मतलब यहां से अब वेव निकलनी है, मतलब जा रही है, सॉरी डब्ल्यू वन वाली वेव यहां पहुंच गई है। अच्छा, अब सोर्स भी तो कुछ आगे आया होगा। सोर्स की स्पीड कितनी है? सोर्स की स्पीड है वीएस। एक टाइम में सोर्स कितना चलेगा? स्पीड इनटू टाइम। तो सोर्स मान लो यहां पहुंच गया, एक, एक यहां पहुंच गया मान लो ये। तो सोर्स कितना डिस्टेंस चला? सोर्स चला वीएस इनटू टी। अगली वेव सोर्स यहां से निकालेगा, नेक्स्ट वेव यहां से निकालेगा कि यहां से? देखो हुआ क्या, उसने जो पहली वेव निकाली वो थोड़ी आगे चली गई, यहां पहुंच गई, और सोर्स भी थोड़ा आगे आ गया क्योंकि सोर्स वीएस स्पीड से चल रहा है टी टाइम में, यानी नेक्स्ट वेव सोर्स यहां से इमिट करेगा, इस जगह से अगली वेव इमिट करेगा। डिस्टेंस बिटवीन टू वेव्स को हम वेवलेंथ बोलते हैं। तो क्या ये नई वेवलेंथ बन जाएगी? ये पहली वाली वेव और ये दूसरी वेव निकालने वाला है, तो इनके बीच का डिस्टेंस ये होगा दो वेव्स के बीच, यहीं से तो दूसरी वेव स्टार्ट होगी, ये पहली वेव का स्टार्टिंग, इनके बीच के डिस्टेंस को ही तो हम वेवलेंथ बोलते हैं। यानी इस टाइम वेवलेंथ को हमने लिख दिया लैम्बडा ई इफेक्टिव वेवलेंथ। इसको एक और डायग्राम समझो, हमको पता है कंफ्यूजन रहता है इसमें, अरे यार मुझे नहीं समझ में आता था इस अपने टाइम में। ये मान लो साउंड का सोर्स है और इसके जस्ट बगल में मैंने एक वेव बनाई, ठीक है, जस्ट बगल में, जस्ट, ठीक है। मान लो टी टाइम बीत गया, वेव किस स्पीड से चल रही, साउंड की स्पीड है वी से, तो टी टाइम के बाद ये वेव मान लो यहां पहुंच गई, ठीक है ना, टी टाइम के बाद वेव यहां पहुंच गई, एक वेवलेंथ कवर कर लिया, कितना आगे चली गई, speed of wave into time. T time में सोर्स भी आगे बढ़ेगा, सोर्स यहां से मान लो यहां पहुंच गया, सोर्स ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, come on come on, source ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, सोर्स की स्पीड वीएस टाइम टी, यानी वीएस इंटू टी। अब यहां से अगली वेव निकलेगी ना, नेक्स्ट वेव जो निकली वो यहां से निकली ना, एक टाइम पीरियड के बाद उसने नई वेव जैसे ही बनाई वो यहां से निकली, यानी distance between two consecutive wave, ये distance between two consecutive wave, इसी को वेवलेंथ बोलते हैं लैम्डा ई। ये कितना हो गया बताओ अब यहां से, V T minus V S T, यहां से लैम्डा इफेक्टिव देखो बताओ V T minus V S T, बोलो अब फील आया, अब फील आया। सुनो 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 आराम से। ये वेव निकाली टुंग और टुंग, अब टी टाइम भी दिया, टी टाइम में ये वेव कितना चली V T, और सोर्स भी टी टाइम में आ गया आया V S T, तो नई वेव यहां से निकालेगा। नई वेव और पुरानी वेव के बीच के डिस्टेंस को हम बोलते हैं वेवलेंथ। ये टुंग, फिर आगे आ गई, कितना आ गया V T, और ये भी आगे आ गया कितना V S T. अब यहां से इसने अगली वेव निकाली, तो इस वेव और पिछली वेव के बीच के डिस्टेंस को हम बोलते हैं वेवलेंथ। इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी V T minus V S T. यानी जब सोर्स मूव करता है तब वेवलेंथ चेंज होती है। अच्छा, ये वेवलेंथ ऑब्जर्वर को अपीयर नहीं हो रही, यही वेवलेंथ है। This is the wavelength, this is the wavelength, यही वेवलेंथ है भाई for both source and observer. यही वेवलेंथ है सोर्स के लिए भी ऑब्जर्वर के लिए भी। अब दोनों के लिए यही वेवलेंथ है, दोनों को यही अपीयर हो रही है। ग्रिंग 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 जो वेव्स दिखेंगी आपको, जो साउंड की वेव्स आपको दिखाई पड़ेंगी, उनमें यही वेवलेंथ तो बनेगी भाई। इस वेव को निकाल के ये फिर आगे बढ़ जाएंगे V S T, फिर अगली वेव भी आगे से निकालेंगे, तो वेवलेंथ इन्होंने इफेक्टिवली कम कर दी कि नहीं? और अगर दूर जाते, सोचो सोचो, अगर दूर जाते तो वेवलेंथ बढ़ जाती भाई। इधर ये V T आगे बढ़ता, ये पीछे V S T घट जाते, ये V T आगे बढ़ता, ये पीछे V S T चले जाते और वहां से वेव इमिट करते, तो नई वेव और पुरानी वेव के बीच का डिस्टेंस V T plus V S T, तब वेवलेंथ बढ़ जाती। अब frequency of sound heard by observer, frequency of sound heard by observer, इसको नोट कर लें। ये वाला डायग्राम मैं मिटाना चाहता हूं, इसको नोट कर लें, ये भी कई किताबें बना होता है, ठीक है। पहली वेव निकली वो V T चली, तब तक सोर्स V S T चला। अब नई वेव यहां से निकली, ये हुई effective wavelength V T minus V S T. अच्छा, frequency of sound as heard by observer, frequency is equals to speed upon effective wavelength. तो F O is equals to V upon effective wavelength कितनी है? अच्छा, इसको देखो मैं कैसे लिखूंगा, इसको भी देखो, V T minus V S T, यहां से T common ले लिया, V minus V S. अच्छा, T क्या है? टाइम पीरियड, किसका? साउंड वेव का। साउंड वेव के टाइम पीरियड को हम वन बाई एफ लिख सकते हैं, where F is actual frequency.
टाइम पीरियड को हम वन बाई एफ लिख सकते हैं, वन बाई एफ, यानी ये हो जाएगा v minus V S by F. F is actual frequency, यानी फ्रीक्वेंसी ऑफ सोर्स, क्योंकि ये किसका टाइम पीरियड है, तो यहां पे आ जाएगा v minus V S upon F S, तो ये एफ एस, ये बन गया यहां का फॉर्मूला। इफेक्टिव वेवलेंथ समझ में आई, V T minus V S T, और अगर पीछे जाता तो V T plus V S T. अच्छा यहां बताओ, अच्छा अब ये सब छोड़ो, ये बताओ कि ओवरऑल फ्रीक्वेंसी बढ़नी चाहिए घटनी चाहिए, सब छोड़ दो। अब बताओ, सोर्स हमारी तरफ आ रहा है, अच्छा कार हमारी तरफ आ रही तो फ्रीक्वेंसी बढ़नी चाहिए। यहां देखो जरा, v और नीचे कुछ माइनस हो रहा है, नीचे घटेगा तो ओवरऑल बढ़ेगा कि नहीं? सही है भाई, सब कुछ, कोई टेंशन नहीं, एकदम सही है। अच्छा ये दूर जाता तो V T plus V S T, V T plus तो V plus V S, T की जगह वन बाई एफ एस, तो यहाँ पे V plus V S आता तो ओवरऑल क्वांटिटी बढ़ जाती, नीचे फ्रीक्वेंसी घट जाती, और सही भी था, अगर कार दूर जाएगी तो फ्रीक्वेंसी घटनी चाहिए। तो यही तरीका है, यानी माइनस भी हो सकता है और प्लस भी। देखो उल्टा है, वहां पे प्लस माइनस लिखा था, यहाँ माइनस प्लस लिखा है। जब पास आ रहा है तो माइनस हो रहा है, दूर जा रहा है तो प्लस। वहां उल्टा था, पास आ रहा था, छोड़ो यार जरूरत ही नहीं सब, हम आपको अच्छा तरीका बताएंगे, ये सब की जरूरत नहीं। माइनस हो सकता है या प्लस हो सकता है, ज्यादा कंफ्यूजन मत बनाओ दिमाग में। वहां पे पास आया तो प्लस, दूर गया तो छोड़ दो, छोड़ो, किताब में लिखा होता है, हम नहीं बताएंगे। यहां तक क्लियर हुआ? तो अब ये ध्यान रखना कि जब सोर्स मूव करता है तो वेवलेंथ चेंज होती है, स्पीड चेंज नहीं होती, और जब ऑब्जर्वर मूव करता है तो स्पीड चेंज होती है, वेवलेंथ चेंज नहीं होती। बस इतनी बात, इतनी सी बात है, मुझे तुमसे प्यार है। अच्छा सोर्स की स्पीड नीचे आ रही है, ऑब्जर्वर की स्पीड ऊपर। अब देखो मैं तुमको समझाता हूं कि जब दोनों मूव करें तो कैसे फॉर्मूला बनाना है, खट्ट से हो जाएगा। When source and observer both move, case two था वो मैंने लिखा नहीं, अब case three, when S and O, source and observer both moves। देखो मैं बहुत सिंपल तरीके से बताता हूं, बहुत आसान तरीके से। पहले तुम एपरेंट फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला अपने पास लिख लो, F O is equals to V, अच्छा ऑब्जर्वर भी मूव कर रहा है, सोर्स भी, तो ऊपर आती है ऑब्जर्वर की स्पीड, नीचे v और नीचे आती है सोर्स की स्पीड, और दोनों पास आ रहे हैं कि दूर जा रहे हैं पता नहीं, और यहाँ एफ एस आता है, frequency of source, original frequency. ये लिख लो, बताते हैं फिर प्लस माइनस कैसे लगाना है। प्लस माइनस दिमाग से लगाना है। अगर तुम्हें लग रहा है कि ऑब्जर्वर की वजह से फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी प्लस लगा दो। अगर तुम्हें लग रहा है सोर्स की वजह से फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, माइनस लगा दो, ये घटेगा तभी तो ये बढ़ेगा। एग्जाम्पल देखो, इसमें चार केस बन सकते हैं, चार लेते हैं। पहला केस, और सबके फॉर्मूले लिखते हैं। मान लो ये ऑब्जर्वर है, ये सोर्स है, ऑब्जर्वर सोर्स की तरफ आ रहा है, सोर्स ऑब्जर्वर की तरफ आ रहा है, दोनों मोशन में, बोथ are in motion, ठीक है। अब बताओ, F O is equals to V upon V, V O V S into F S. Source की स्पीड नीचे, ऑब्जर्वर की अब ऑब्जर्वर सोर्स की तरफ जा रहा, फ्रीक्वेंसी को बढ़ाएगा, पास जा रहा, प्लस लगा दिया। सोर्स ऑब्जर्वर की तरफ जा रहा, फ्रीक्वेंसी को ये भी जब पास आते हैं, जब अप्रोच करते हैं तो फ्रीक्वेंसी तो ये भी बढ़ाना चाह रहा, इसको बढ़ाना होगा तो यहां क्या लगाएंगे, माइनस ना, ये चीज घटेगी तो ओवरऑल बढ़ेगा। एक और एग्जांपल देखो, अभी फील होने लगेगा। सेकंड केस देखो, ऑब्जर्वर सोर्स, ऑब्जर्वर सोर्स की तरफ जा रहा, सोर्स ऑब्जर्वर से भाग रहा। F O is equals to, कुछ जरूरत नहीं पकड़ने की, कब माइनस कब प्लस, सिर्फ कंसेप्ट है। समझ समझ के चलो, आराम आराम से चबा चबा के खाओ, बहुत समझ में आएगी चीजें। रटोगे कि इसमें डायरेक्शन साउंड का ये ले लें, जब हो तो ये प्लस लें या माइनस लें, एग्जाम टाइम भूल जाओगे। अब ऑब्जर्वर क्या चाह रहा है, पास जाना चाह रहा है सोर्स के, फ्रीक्वेंसी बढ़ाना चाह रहा, तो यहाँ पे प्लस लगा लो, ये चीज प्लस होगी, बढ़ेगी तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। सोर्स क्या चाह रहा, सोर्स दूर भाग रहा ऑब्जर्वर से, फ्रीक्वेंसी कम कर दें। सोर्स दूर भाग रहा ऑब्जर्वर से, कह रहा है फ्रीक्वेंसी कम कर देंगे, भागेंगे भागेंगे, यानी ये फ्रीक्वेंसी को घटाना चाह रहा, घटाना चाह रहा तो यहाँ पे प्लस लगाओ, ये चीज बढ़ेगी तो फ्रीक्वेंसी घटेगी। बोलो क्लियर है? केस नंबर थ्री ले लें। Case number three, observer source, अपने आप बताएंगे अब आप फॉर्मूला। ऑब्जर्वर दूर जा रहा और सोर्स इसके पास आ रहा, अपने आप बताएं इसका फॉर्मूला। माइक का वायर हो गया बाहर, उसको मैं कर दूं इंसर्ट।
बताएं इसका F O is equals to V, V O, V, V S और साथ में एफ एस। बताएं क्या होगा। ऑब्जर्वर दूर भाग रहा, फ्रीक्वेंसी घटाना चाह रहा, यहां माइनस लगा दो, ये घटेगा तो ये घटेगा। सोर्स ऑब्जर्वर के पास जा रहा, फ्रीक्वेंसी बढ़ाना चाह रहा, ये बढ़ा कैसे सकता है, इस पे माइनस लगा दो, ये घटेगा तो ये बढ़ेगा। दिमाग से बता रहे हैं सर, दिमाग तो हम लेके ही नहीं चलते क्लास में। ये ऑब्जर्वर, ये सोर्स, ऑब्जर्वर भी भाग रहा, सोर्स भी भाग रहा, दोनों घटाना चाह रहे। ऑब्जर्वर भी भाग रहा, सोर्स भी भाग रहा, दोनों घटाना चाह रहे। F O is equals to V, V O, V, V S into F S. Observer दूर भाग रहा, घटाना चाह रहा, ये टर्म घटाना चाह रहा, माइनस लगा दो। सोर्स दूर भाग रहा, घटाना चाह रहा, घटाना चाह रहा तो यहां पे प्लस लगाओ कि माइनस, प्लस लगाओगे ना, जब ये बढ़ेगा तो ओवरऑल घटेगा। बोलो फील आ रहा है धीमे धीमे। ऊपर ऑब्जर्वर का टर्म होता है, नीचे सोर्स का टर्म होता है, चाहे एक मोशन में हो चाहे दो मोशन में हो। अब किताब के हिसाब से ऐसे लिखा होता है प्लस माइनस माइनस प्लस। किताब बताती है अगर ऑब्जर्वर पास जा रहा तो प्लस लो, दूर जा रहा तो माइनस। पास वाला ऊपर है, दूर वाला नीचे। पर मैं इस तरह से बताता हूं, सोर्स पास जा रहा है तो माइनस रखो, दूर जा रहा है तो प्लस। अरे यार ऐसे समझो ना, सोर्स जब पास जाता है, सोर्स में कंफ्यूज, सोर्स जब पास जाता है तो फ्रीक्वेंसी बढ़ाता है। इस फ्रीक्वेंसी को बढ़ाने का तरीका क्या है, यहां कुछ छोटा रखे ना, माइनस कर दो। सोर्स जब दूर भागता है तो फ्रीक्वेंसी घटाता है। फ्रीक्वेंसी घटाने का तरीका यहां क्या है, बड़ा कर दो यानी प्लस रख दो। क्लियर है? पास वाला ऊपर वाला है, दूर वाला नीचे वाला होता है, लिखा होता है किताब में। ये फील आया, यही असली फील है। मिटा दें। अच्छा चलिए अब सवाल कर लेते हैं, इसके एक दो बढ़िया सवाल करते हैं, दो तीन कर लेते हैं, और कुछ सवाल इसके अगले लेक्चर में करा देंगे जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं या कुछ बढ़िया कंसेप्ट के सवाल बन सकते हैं। आज तो कंसेप्ट में ही रह गया। पहला क्वेश्चन, मान लो यहां एक पुलिस वाला है, not physics वाला, this is police वाला, और इस पुलिस वाले के पास एक सिटी है विसिल, विसिल बोलते हैं ना, इसने विसिल बजाई जिसकी फ्रीक्वेंसी है दो किलो हर्ट्ज। यहां एक बंदा है, ये पुलिस वाले की तरफ भागा छत्तीस किलोमीटर पर आवर से, पता नहीं इसको क्या सूझा, पता नहीं पुलिस वाले का दोस्त होगा, उसकी तरफ भागा छत्तीस किलोमीटर पर आवर से। Speed of sound in air तीन सौ बत्तीस होती है, इन्होंने पता नहीं क्यों तीन सौ चालीस दे रखी है, जो दे रखी है वो इस्तेमाल करेंगे। सवाल दो है, पहला लैम्डा फॉर पुलिस वाला एंड ऑब्जर्वर, दूसरा frequency as heard by observer. किसकी फ्रीक्वेंसी? विसल की। चलिए बताएं, सॉल्व किया जाए। पहला पार्ट लैम्डा फॉर पुलिस वाला एंड ऑब्जर्वर। देखो अगर सोर्स मोशन में नहीं है, सोर्स तो यही है ना इस बार, अगर सोर्स मोशन में नहीं है तो लैम्डा चेंज नहीं होगा, तो लैम्डा सिंपली आप निकाल सकते हो कैसे, V by F, sound की स्पीड, साउंड की फ्रीक्वेंसी। साउंड की स्पीड कितनी है तीन सौ चालीस और फ्रीक्वेंसी कितनी है दो kilo hertz, two into ten to the power three. ये वेवलेंथ आएगी पुलिस वाले के लिए भी ऑब्जर्वर के लिए भी। जब तक सोर्स मूव नहीं कर रहा वेवलेंथ दोनों के लिए सेम। निकालने का तरीका speed of wave upon frequency of. यहां इंटरेस्टिंग है, frequency as heard by observer. तो फ्रीक्वेंसी ऑब्जर्वर के लिए v, ऊपर क्या आता है वी ओ, नीचे v, और वी एस साथ में क्या लगता है, एफ एस। यहाँ वी एस तो है नहीं तो इसको तो हटा ही दो, ये टर्म जीरो हो गया, तो ये बचेगा formula V V O upon, देखो V V O V V S ऐसे लिख लिया करो हमेशा। अब बताओ यहाँ स्पीड ऑफ सोर्स कितनी है, जीरो है, तो ये टर्म गया ना, प्लस ना माइनस खत्म, तो नीचे बचा सिर्फ वी। अब यहाँ क्या लगाना है, देखो ऑब्जर्वर सोर्स की तरफ जा रहा है, डिंग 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 डिंग, तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, बढ़ेगी तो यहां पे क्या लगाया जाए, प्लस लगा देते हैं, खत्म। So V plus V O, V is three forty plus V O, speed of observer छत्तीस kilometre per hour, thirty six into five by eighteen, two thirty six, two five ten, दस प्लस दस बटे स्पीड ऑफ साउंड, we क्या होता है, speed of sound, V O speed of observer into frequency कितनी दे रखी है, दो किलो हर्ट्ज, तो आंसर भी किलो हर्ट्ज में दे देंगे। F O is equals to साढ़े तीन सौ अपॉन तीन सौ चालीस इंटू दो, जीरो से जीरो मर गया, टू वन ज़ा टू, टू सेवनटीन ज़ा थर्टी फोर, सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर वाला two point zero six kilo hertz. तो फ्रीक्वेंसी ओवरऑल इसको ज्यादा सुनाई पड़ रही, जो कि सही भी है, दो निकली थी टू पॉइंट जीरो सिक्स, अरे किलो हर्ट्ज में है, बहुत बढ़ गई, टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई करो तब समझ में आएगा कितनी बड़ी है। फील हुआ? नेक्स्ट क्वेश्चन लें, चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल यह है कि यहां मेरे पास एक कार है और इस कार में एक भोंपू लगा है, हॉर्न लगा है, और ये हॉर्न बज रहा है with a frequency of दो सौ हर्ट्ज, और ये कार आगे भाग रही है विथ अस्सी मीटर पर सेकेंड। यहां एक बंदा खड़ा है जो इस कार की आवाज सुनेगा, he is our observer, और ऑब्जर्वर हमारा रेस्ट पे है। सवाल फिर से दो है, क्या पहली लैम्डा फॉर ऑब्जर्वर, जो ऑब्जर्वर के लिए होगा वही सोर्स के लिए, ऐसे लिखा होता है देखो कई बार, lambda between source and observer. दूसरा part F heard by observer, frequency heard by observer, observer लिखा हो लिसनर लिखा हो, heard by observer. Speed of sound in air यहां पे इन्होंने दे रखी है अपनी तरफ से तीन सौ चालीस मीटर पर सेकेंड। खुद से ट्राई करें इसको, ये वाला सवाल खुद से करके दिखाएं। चलो इस बार मेरे ख्याल से वेवलेंथ चेंज होगी, क्योंकि इस बार सोर्स खुद मोशन में है। जब सोर्स मोशन में होता है तो वेवलेंथ चेंज होती है। अच्छा, क्या आएगी इफेक्टिव वेवलेंथ? या तो v minus V S आती है या तो v plus V S into T, ऐसी कुछ हो रहा था, v minus V S into T, याद है वेवलेंथ इफेक्टिव कैसे निकली थी, V T minus V S T, है ना। देख लेते हैं क्या होगा। पहली वेव निकली, टी टाइम तक आगे गई वी टी, फिर सोर्स भी उसके पीछे पीछे गया डी। देखो ये सोर्स है, माइनस वाला आएगा, समझ गए? ओके, पहली वेव निकली, टी टाइम में आगे गई, कितना वी टी, फिर कार भी मान लो आगे पहुंच गई, कार कितना ट्रेवल की वी एस टी, तो ये बचा कितना, यहां से दूसरी वेव निकलेगी तो ये डिस्टेंस कितना हो गया V T minus V S T. तो कार को पहले पॉइंट सोर्स बनाओ, ये कार, ठीक है, ये पहली वेव निकली, टी टाइम में आगे गई कितना वी टी, फिर कार यहाँ पहुंच गई, कितना चली वी एस इंटू टी, अगली वेव यहाँ से निकली, दो वेव्स के बीच का डिस्टेंस वेवलेंथ कितना हो गया V T minus V S T, ठीक है, तो माइनस वाला लगा लेंगे, तो यहाँ से v minus V S और t क्या है one by actual frequency of source, तो यहाँ से v speed of sound तीन सौ चालीस minus V S speed of source अस्सी upon F S frequency of source दो सौ, सो तीन सौ चालीस माइनस अस्सी दो सौ साठ बटे दो सौ, zero zero cancel, two thirteen ज़ा ट्वेंटी सिक्स, टू टेन ज़ा थर्टी, one point three metres. तो wavelength one point three metre. Source के लिए भी ऑब्जर्व, क्योंकि सोर्स इमिट करके फिर पास से फिर पास से, तो जो एक्चुअल वेव्स है मीडियम में वही वन पॉइंट थ्री मीटर है, अपरेंट अपरेंट कुछ नहीं है दोनों के लिए। दूसरा frequency heard by observer, F O is equals to V V O V V S into F S. अब सोचना है हमको, यहां ऑब्जर्वर रेस्ट पे है तो वी ओ तो मर गया, जीरो हो गया, ऊपर बचा वी, नीचे सोर्स के बारे में सोचो, सोर्स इसकी तरफ जा रहा है तो फ्रीक्वेंसी को बढ़ाना चाहेगा, फ्रीक्वेंसी को बढ़ाने के लिए नीचे क्या लिखा जाए भाई, नीचे वाला फैक्टर अगर कम होगा तभी तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, तो यहां पे क्या लिखा माइनस। ये समझ में आया कैसे माइनस लगाया? सोर्स जब पास गया तो फ्रीक्वेंसी को बढ़ाना चाह रहा है, ये कैसे बढ़ाएगा फ्रीक्वेंसी को जब ये छोटा हो जाए माइनस। तो v की वैल्यू कितनी है तीन सौ चालीस, नीचे तीन सौ चालीस minus V S speed of source अस्सी मल्टीप्लाइड बाई फ्रीक्वेंसी दो सौ, तो तीन सौ चालीस बटे दो सौ साठ, चालीस और चालीस, हाँ, इंटू दो सौ, ठीक है, जो भी आंसर है निकाल लेना। तो देखो फ्रीक्वेंसी बढ़ गई कि नहीं, बढ़नी भी चाहिए, कार इसकी तरफ जा रही थी, तो दो सौ से दो सौ इकसठ पॉइंट पांच हर्ट्ज हो गई, दो सौ से दो सौ इकसठ पॉइंट पांच हर्ट्ज हो गई। क्लियर हो रहा है, जो हम सोच रहे थे वही हुआ। चलिए आखिरी क्वेश्चन करते हैं जिसमें दोनों को मोशन कराते हैं, फिर अगली क्लास में इसके कुछ अच्छे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, क्वालिटी सवाल, ठीक है, रिफ्लेक्शन वाले, इसका बीट्स से मिला हुआ सवाल, बीट्स के साथ भी इसका सवाल आता है, ठीक है, बढ़िया बढ़िया सवाल आएंगे इसके, ठीक है, विंड भी स्पीड आ जाएगी इसमें, एंगल थीटा आ जाएगा, रिलेटिव वेलोसिटी कंसेप्ट, बहुत कुछ आएगा। तीसरा सवाल पहले आसान सा एक करते हैं। एक ट्रेन है हमारे पास, ये ट्रेन नब्बे किलोमीटर पर आवर से जा रही है ट्रेन, वन कह लो। यहां एक और ट्रेन बना देते हैं, ये ट्रेन भी नब्बे किलोमीटर पर आवर से जा रही है, इसको ट्रेन टू कह लो। दोनों एक दूसरे की तरफ जा रही हैं। इस ट्रेन ने विसल बजाया, इस ट्रेन ने विसल बजाया, विसल की फ्रीक्वेंसी मान लो हमें देता है पाँच सौ हर्ट्ज, ठीक है। और यहां कोई बैठा है ऑब्जर्वर, पूछा है ऑब्जर्वर ने क्या फ्रीक्वेंसी सुनी। If speed of sound in air is साढ़े तीन सौ मीटर पर सेकंड, तीन सौ चालीस नहीं है। चार ऑप्शन दिया हमें, frequency of observer is close to, is close to, heard by observer is close to पाँच सौ पचास हर्ट्ज, पाँच सौ साठ हर्ट्ज, बढ़ेगी ना फ्रीक्वेंसी, दोनों पास आ रहे हैं सोर्स और ऑब्जर्वर, पाँच सौ सत्तर हर्ट्ज, पाँच सौ अस्सी हर्ट्ज। पॉज करके ट्राई करो एक बार, देखो क्या आंसर आ रहा है। एक तो खुद से कर ले भाई, ट्राई करें क्या आ रहा है, ट्राई करें, पॉज करके ट्राई करें। चलिए किया जाए। ये क्या हो गया मेरा सोर्स, ये क्या हो गया ऑब्जर्वर, दोनों ट्रेन एक दूसरे की तरफ आ रही है। ट्राई करो, नाइन्टी को चेंज कर लें मीटर पर सेकंड में, नाइन्टी इंटू पाँच बटे अठारह, तो एटीन फाइव ज़ा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, बोलो सही है? हम्म बताओ, पच्चीस मीटर पर सेकंड, बताओ कर लिया, किया जाए। चलो, F O is equals to V V O upon V V S into F S. अब हम सोचेंगे, अगर हम ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू सोचें तो ऑब्जर्वर ऑब्जर्वर या लिसनर सोर्स की तरफ भाग रहा, फ्रीक्वेंसी बढ़ाना चाह रहा है, पास भागेगा तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, नंबर ऑफ वेव्स बढ़ेगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ाना चाह रहा है। तो अगर ऑब्जर्वर फ्रीक्वेंसी बढ़ाना चाह रहा है तो यहाँ पे प्लस लगाएंगे, ये चीज बढ़ेगी तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। सोर्स के बारे में सोचें, सोर्स भी ऑब्जर्वर की तरफ भाग रहा है, ये भी फ्रीक्वेंसी बढ़ाना चाहेगा, अप्रोच का केस है। अगर ये बढ़ाना चाह रहा है तो यहाँ पे माइनस लगाओ भाई, ये चीज घटेगी तो ये बढ़ेगा ना, तो बस हो गया। यही फील चाहिए था। तीन सौ चालीस प्लस ऑब्जर्वर की स्पीड पच्चीस, तीन सौ चालीस माइनस सोर्स की स्पीड भी पच्चीस मल्टीप्लाइड बाई पाँच सौ, जो भी आंसर है आप लिख देना। एफ ओ अप्रॉक्स लाना है ना, इसमें से किसके आसपास आएगा देखते हैं। तीन सौ चालीस माइनस पच्चीस, तीन सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह होगा, दस बीस तीस, हाँ ठीक है। और नीचे हो जाएगा थ्री, सॉरी वेरी सॉरी, ऊपर होगा थ्री प्लस है ना, so it will be three sixty five और नीचे will be, अच्छा पहली चीज़ साढ़े तीन सौ दिया है, अभी गलती हो जाती, साढ़े तीन सौ साढ़े तीन सौ साढ़े तीन सौ और पच्चीस, ऊपर हो जाएगा थ्री सेवेंटी फाइव और नीचे हो जाएगा three twenty five multiplied by पाँच सौ। काट दो, ट्वेंटी फाइव से काट देते हैं।
ठीक है, आसपास फाइनल आंसर पाँच सौ अस्सी हर्ट्ज। ट्राई कर लेना, ठीक है इसको, ठीक है। फाइव सेवेंटी एट वेट के अप्रॉक्स आंसर आना चाहिए। देखो ये थोड़ा ट्वेंटी नाइन से छोटा आएगा, ट्वेंटी एट पॉइंट समथिंग आएगा, तो पाँच सौ अस्सी हर्ट्ज आना चाहिए। बाकी आप कैलकुलेशन कर लीजिएगा। तो नेक्स्ट लेक्चर में इसके और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेके आएंगे जिसमें और कंसेप्ट इन्वॉल्व होंगे। तब तक आप इतनी चीज़ों को प्रैक्टिस करें, पढ़ाई करते रहें। All the very best.